आपका पहला सवाल है, फलों का राजा किसे कहा जाता है? आपका ओप्सन है, A. आम, B. सेव, C. अंगूर, D. केला. इसका सही जबाब होगा, A. आम. आपका दूसरा सवाल है, ऐसा कौन सा पौधा है जो हमेशा ओक्सीजन देता है? ओप्सन है, A. नीम, B. बर्गत, C. पीपल, D. अशोक. इसका सही जबाब होगा, C. पीपल, आपका तीसरा सवाल है, मानव शरीर में आउक्सीजन का वाहक किसे कहा जाता है? आपका ओप्सन है, A. लाल रक्त, B. स्वेत रक्त, C. हिमोगलोबिन, D. पितरस. इसका सही जबाब है, C. हिमोगलोबिन, आपका चौथा सवाल है, मगर मच कितना साल जीता है? आपका ओप्सन है, A. बीस साल, B. साट साल, C. एक सो बीस साल, D. पैसट साल. इसका सही जबाब है, B. साट साल, आपका पचमा सवाल है, कौन सा पौधा पूरे जीवनकाल में एक बार फूर देता है? आपका ओप्सन है, A. बास, B. आम, C. केला, D. गुल, इसका सही जबाब है, A. बास, आपका चठा सवाल है, सेव में गुन सूत्र की संख्या कितना होता है? आपका ओप्सन है, A. बीस, B. उन्नीस, C. अठारह, D. सत्रह, इसका सही जबाब है, D. सत्रह, आपका सात्वा सवाल है, ब्रमान का सबसे बड़ा ग्रह कौन है? आपका ओप्सन है, A. बुध, B. शुक्र, C. ब्रिहस्पत, D. शनी इसका सही जबाब है, C. ब्रिहस्पत, आपका आठ्वा सवाल है, कच्छुआ के जीवनकाल कितना होता है? आपका ओप्सन है, A. दो सो साल, B. एक सो तीस साल, C. चालीस साल, D. सो साल इसका सही जबाब है, A. दो सो साल, आपका नव्मा सवाल है, जल मंदिर कहा स्थित है, आपका ओप्सन है, A. आग्रा, B. दिल्ली, C. पावापुरी, D. अयोध्या इसका सही जबाब है, C. पावापुरी, आपका दस्वा सवाल है, चुहा में गुन्सूत्र की संख्या कितना होता है, आपका ओप्सन है, A. अठासी, B. इककीस, C. तैतीस, D. नब्बे इसका सही जबाब है, B. इककीस